हेलो दोस्तों नमस्कार मैं आपका अपना विक्की सुरेवशी उम्मिद करता हूं सभी अच्छे होंगे आज एक और नई वीडियो के साथ आया हूं आज मैं आपको दिखाऊंगा यहां पे खैरी में पुलीस दोवारा एक बहुत ही अच्छा मंदर का निर्मान किया है तो मै आपको पूरी वीडियो में दिखाने की कोशिश करूंगा तो दोस्तों आप बने रहे हैं मेरी वीडियो में अभी मैं आपको बताऊंगा कि जहां पे जो रास्ता है बहुत खराब था और वीडियो में जो देख रहे हैं जे रास्ता था मंदर के लिए बहुत ही कठीन रास तो आप देख सकते हैं जहां का वीडियो में जो देख रहे हैं जे रास्ता था मंदर के लिए बहुत ही कठीन रास्ता था खैरी ठाना की प्लीस स्टाफ और स्पेशल एसेचर साहब जी का बहुत जोगदान रहा जिनोंने इस पहाड़ी पे इस मंदर का निर्मान किया है तो आप देख सकते हैं जहां का विउव खैरी में कितना अच्छा विउ है कितना कतरनाक रास्ता था यहां पे सारा प्लीस प्रसासन दवारा बनाया गया है तो जो देखिए आफ जो सामने दस्वीरों में आपको दिखाई दे रहा है जे खैरी का रावी वरीज और जे प्लीस मते प्र प्रोश में मंद्र का निर्मान क्या है फैरी पिलीज के दवारा और यह दखिए आप्सामने रावी नदी आ और उप सामने पहाड़ी दिखाए देए जो मुखिश्मिर की पहाड़ी है मानो जैसे जंगल में मंगल कर दिया हो जे सामने देखिए लाइट लगी है जहां पर पोल लगा कर और ये लाइट लगाई है मंदिर परिसर में तो हम बस कुछ ही दूरी में दूर पर आपको दिखाएंगे जहां पर महाकाली का मंदिर बनाया है तो देश्तो जैसामने अब हम मंदिर के पास पहुँच गए है काफी अच्छा मंदिर बना है तो जी काविले तारीफ रहेगा बस अभी हम कुछ ही मीटर की दूरी पर मंदर में अंट्रस करेंगे तो मैं आपको यहां बाहर से दिखाऊंगा पहले कि जो मंदर बना है उसके सामने का व्यू कैसा है जै देखिए जै देखिए जै है मातरानी का दरवार तो शाक्षाथ काली माता जी विराजमान है जै काली माता तो दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि जहां से कितना अच्छा भी वाता है दोस्तों जै सामने देखिए आप यहां मंदर से सामने का व्यू है तो काफी अच्छा एक मंदर का निर्मान किया खैरी प्लीस दोवारा स्पेशल खैरी एस हैचो शिरी विकास जी के दोवारा दोस्तों इस वीडियो को आप अंतक जरूर देखें आज रात को जहां है सेचो खैरी दोवारा शिरी विकास कुमार जी के दोवारा और उनके अन्य स्टाफ के दोवारा एक जिब नवाले का अजोजन रखा है तो उमीद करूँगा मैं आपको जे वीडियो पसंद आए दोस्तों कितना अच्छा जहां पे मंदिर बना है माता की मूर्ती बहुत अच्छी है काली माता की हम जही अरदास करेंगे माता जी से की वह सभी भक्तों का कल्यान करें और एक बहुत ही जुरूरी बात है कि जैसे यहां पे आप देख रहे हैं कि कितने बड़े पहाड़ों के बीच में ये मंदिर का निर्मान किया है जहां से काफी सारी नीचे की और स्लाइड है तो आप देख सकते हैं यहां पे कितने कठिन भर रास्ते में बनाकर एक मंदिर का निर्मान किया है जहां पे चारों और यहां चारों और खाई ही खाई है स्लाइड है बिल्कुल जह रास्ता बनाया है प्लीस प्रसासनी के दवारा यहां पे दोस्तों पहले एक बहुत ही शोटा सा मंदिर होता था मैं आपको यहाँ पर डिस्पले पर दिखाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कितनी मुश्किलों से यहाँ पर सिमिंट, सरिया, इट, पानी, इत्यादी सारी बस्तों कैसे पुंचाई है तो दोस्तों उम्हेद करूंगा कि इस वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कोमेंट करना ना भूले, धन्यवाद